Hello everyone, this is the fourth video of geometry और इसमें हम लोग जो है points and line segments specific to a triangle पढ़ेंगे। ठीक है, सबसे पहले यहाँ पे एक माइंड मैप दिमाग में रख लीजिए। दो तरह के, के सर्कल बनते हैं ट्रायंगल से रिलेटेड, सर्कम सर्कल और इन सर्कल। ठीक है, सर्कम सर्कल बनता है with the help of perpendicular bisectors और परपेंडिकुलर बाइसेक्टर के मीटिंग पॉइंट को Circumcentre कहते हैं। इन सर्कल बनता है with the help of angle bisectors and उन तीनों एंगल बाइसेक्टर्स के मीटिंग पॉइंट को Incentre कहते हैं। There are three altitudes in a triangle and the point where the altitudes meet is called the orthocentre. There are three medians in a triangle and the point where the medians meet is called the centroid. तो अब मैं यहाँ पे आपको एक मिनट ये बता रहा हूँ कि सपोज ये अपना ट्रायंगल है, ठीक है, ओके। अब अगर हम इस ट्रायंगल में ए से बीसी के मिड पॉइंट पे एक लाइन कनेक्ट करें, ठीक है, तो ये हमारा जो लेंथ है इसका हमने एक लगभग अंदाज़ा लगा लिया। यहाँ पे आएगा हमारा, इसको हमको कनेक्ट करना है, ओके, इसको हमने कनेक्ट कर दिया और इस पॉइंट को हमने डी कहा, तो एडी हमारी एक, हमारा एक मीडियन हो गया, ठीक है। उसी तरह अगर हम लोग बी से एसी पे डालें ऐसा ही मीडियन, तो देखो कैसे डालेंगे, ठीक है, ये हमारा पॉइंट हो गया और इस पॉइंट पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। और अपने आप तीसरी मीडियन हम यहाँ से डायरेक्ट भी ड्रॉ कर सकते हैं, बट let's see, जो बात मैं कह रहा हूँ, ट्रायंगल में क्या है कि तीनों मीडियंस एक पॉइंट पे मिलती हैं फॉर श्योर, तीनों अल्टीट्यूड्स एक पॉइंट पे मिलते हैं फॉर श्योर, तीनों परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स एक पॉइंट पे मिलते हैं, तीनों एंगल बाइसेक्टर्स एक पॉइंट पे मिलते हैं। तो अभी हम लोग मीडियन ड्रॉ कर रहे हैं, ठीक है।
ये जो है अपना ऑलमोस्ट यहाँ पे आएगा। और अब इस पॉइंट को हम कनेक्ट करते हैं। देखो ये तीनों एक लाइन में है। अब मैंने रफली ड्रॉ किया है तो थोड़ा सा तो डिफरेंस आएगा ही, है ना। ओके, तो ये जो मीटिंग पॉइंट है ये है हमारा Centroid. जी एक पॉइंट है, ठीक है, क्या है Centroid, ये है अपना point of intersection of medians, ठीक है। यहाँ पे आप सिंपली समझ सकते हैं कि BD is equal to DC, ठीक है, AE is equal to EC, क्योंकि मिडिल मिड पॉइंट्स हैं, और उसी तरह AF is equal to BF, ठीक है। तो मीडियंस के मीटिंग पॉइंट को Centroid कहते हैं। उसी तरह अगर हम लोग ऑल्टीट्यूड की बात करें, अगर हम लोग ऑल्टीट्यूड की बात करें तो मैं इसको मिटा रहा हूँ, ये तो वीडियो है, ये जो मैंने बोला वो आपके सामने आ गया, आप वापस जाके फिर से देख सकते हैं उसको, इसलिए मैं इसको मिटा रहा हूँ। ओके, एक मिनट, चलो अब क्या है कि अगर हम ए से बीसी के ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉ करें, ठीक है, परपेंडिकुलर ड्रॉ करें यहाँ, ठीक है, उसी तरह बी से एसी के ऊपर हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करें और सी से ए बी के ऊपर ड्रॉ करें, थोड़ा सा अच्छा लगना चाहिए, ठीक है, ओके। तो AD, BE, CF, इनको हम लोग क्या कहते हैं, ऑल्टीट्यूड या हाइट। हाइट का भी अभी सेंस बताएंगे। जैसे अगर एडी हमारा हाइट है तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग बीसी हमारा बेस होगा, ठीक है, हाइट और बेस, ठीक है। अगर हम सीएफ को हाइट कहेंगे तो फिर बीसी बेस नहीं होगा। सीएफ किस पे पड़ा है, एबी पे पड़ा है, तो एबी बेस हो जाएगा, यानी जिस पे परपेंडिकुलर ड्रॉप हुआ वो बेस, ठीक है, जिस पे परपेंडिकुलर ड्रॉप हुआ वो अपना बेस हो गया। ओके, परपेंडिकुलर मतलब 90 डिग्री, यानी कि ए से आपने बीसी पे एक ऐसा लाइन सेगमेंट डाला कि ये जो पॉइंट यहाँ बना इसके दोनों तरफ 90 डिग्री का ही एंगल बन रहा है, ठीक है।
ओके, एडी के दोनों तरफ 90 डिग्री का एंगल बन रहा है तो वो हमारा ऑल्टीट्यूड हो जाएगा, और तीनों अल्टीट्यूड्स का इंटरसेक्शन पॉइंट जो है वो हमारा Orthocentre हो जाता है। ठीक है, ओ से डिनोट करते हैं इसको, ये है हमारा Orthocentre, Orthocentre, और ये point of intersection of altitudes. ठीक है, बहुत जगह इसको एच से भी डिनोट किया जाता है। ओके, बहुत जगह इसको एच से भी डिनोट किया जाता है। ठीक है, अब हम लोग का आता है अगला, जिसको कहते हैं हम लोग परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पे भी आते हैं। अब ये भी परपेंडिकुलर था, लेकिन जैसे यहाँ पे ऑब्वियस सी बात है कि मिड पॉइंट हमारा यहाँ था और ये पड़ा यहाँ था, तो ये बाइसेक्टर तो नहीं था, यानी परपेंडिकुलर होने के साथ साथ बाइसेक्टर हो। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ कैसे किया जाता होगा? परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करने के लिए यहाँ से एक आर्क ऐसे खींचते हैं, यहाँ से एक आर्क ऐसे खींचते हैं, उसके बाद नीचे की तरफ भी यही काम करते हैं, और जो मिड पॉइंट है, मतलब बेसिकली मिड पॉइंट पे आपको परपेंडिकुलर डालना है, वो उस वर्टेक्स से आ रहा है नहीं आ रहा है कोई जरूरी नहीं है। ओके, तो जैसे ये ए से नहीं आ रहा है फिर भी ये हमारा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हो गया। ओके, इसको हमने एल कह दिया। उसी तरीके से यहाँ पे भी हमने एकदम परपेंडिकुलर लाइन डाली। ये थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है, रुको, ठीक है, अभी सही लग रहा है। ओके, वैसे ही यहाँ पे हमने परपेंडिकुलर डाला, ठीक है, यहाँ पे परपेंडिकुलर डालते हैं, इसको हमने एम कह दिया। यहाँ पे परपेंडिकुलर तीसरे वाले पे डालेंगे एकदम मिड पॉइंट पे। ठीक है, थोड़ा सा हमने रफली ड्रॉ किया है ट्रायंगल, इसलिए ऐसा होता है।
ये मिड पॉइंट है, ये मिड पॉइंट है, तो मिड पॉइंट वही, चलो यहाँ पे डी, यहाँ पे ई और यहाँ पे एफ, ठीक है, इसको हमने एन कह दिया। ये तीनों जहाँ मिले इसको हम लोग Circumcentre कहते हैं, और अब उसी के बारे में हम अच्छे से बताते हैं तुमको। Circumcentre, इसको सी से डिनोट कर लेते हैं। चलो, circumcentre, point of intersection of perpendicular bisector. Perpendicular को ऐसे लिखते हैं, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स, यानी परपेंडिकुलर भी होना चाहिए, बाइसेक्टर भी होना चाहिए। ओके, इसकी क्या खास बात होती है कि ये जो है ये एक सर्कल का सेंटर है बेसिकली, जिस सर्कल के तीन पॉइंट्स आपको पहले से पता है, वही है हमारे ए बी सी। तो आपने क्या करना है, बस आपने इसको रेडियस लेके एक सर्कल, यानी ये रेडियस हो गई आपकी, ये रेडियस हो गई, ये रेडियस हो गई, यानी सी से तीनों में से किसी भी वर्टेक्स का डिस्टेंस। अब सी तो हमने पहले से लिखा हुआ है, तो हम लोग इसको क्या कहें, चलो Orthocentre को हम लोग एच कह लेंगे, इसको ओ कह लेते हैं। ओ से किसी भी वर्टेक्स का डिस्टेंस बराबर होगा, क्योंकि ऑब्वियसली एक सर्कल के तीन पॉइंट हैं तो सेंटर से बराबर डिस्टेंस पे होंगे। ओ से किसी भी <clears throat> vertex का डिस्टेंस is radius, और क्योंकि वो सर्कम सर्कल का रेडियस है इसलिए उसको सरकम रेडियस कहते हैं, ठीक है। तो एल एम एन क्या है हमारे, ये क्या है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स, बाइसेक्टर्स, ठीक है। डी ई एफ क्या है, mid points of sides, okay. C है, सी नहीं है, अब हम लोग इसको ओ कह रहे हैं, तो ओ है हमारा circumcentre, that is point of intersection of perpendicular bisectors, ठीक है। और O A is equal to O B is equal to O C, इसको कैपिटल आर से डिनोट करते हैं। ये होती है हमारी सर्कम रेडियस। तो हमको अगर सेंटर पता है और रेडियस पता है तो सर्कल आराम से बन जाएगा, ठीक है। ये अपना सर्कल हो गया, ये अपना सर्कल हो गया, ठीक है। तो ये सर्कम सर्कल हो गया जिसका सेंटर ओ है, जिसका radius O A O B O C, जो कि जिसको कैपिटल आर से डिनोट करते हैं, ओके। तो ये तीसरी चीज हो गई। बहुत अच्छे से समझना इनको डिटेल में, मैं पूरा ड्रॉ करके इसीलिए बता रहा हूँ ताकि तुम्हारे दिमाग में छप जाए, अच्छा ये होता है। सर, Centroid मीडियन, तो मीडियन से Centroid, मीडियन का इंटरसेक्शन पॉइंट Centroid, एल्टीट्यूड जिसको हाइट भी कहते हैं, Then Orthocentre, हम लोग इसको एच से डिनोट करेंगे, हमेशा अपने कोर्स में इसको जी से डिनोट करेंगे। Circumcentre को ओ से डिनोट करेंगे, Incentre को आई से। सरकम रेडियस को कैपिटल आर से, इन रेडियस को स्मॉल are से। मैं अभी इस पे भी आ रहा हूँ, ये वाला पार्ट अपना बाकी है, इस पे आ रहा हूँ अभी, जो पढ़ा है उसको पहले रिवाइज कर रहे हैं। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स का इंटरसेक्शन पॉइंट होता है Circumcentre, ठीक है। तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ही इस तरीके की लाइन सेगमेंट्स होते हैं जो मतलब इस टॉपिक में मैंने क्या बोला, पॉइंट एंड लाइन सेगमेंट। तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ही एक होता है जो लाइन सेगमेंट की कैटेगरी में नहीं आता है, लाइंस होती हैं ये, ओके। बाकी मीडियन जो था वो एक वर्टेक्स से शुरू होता है, एक साइड पे जाके खत्म होता है। अल्टीट्यूड एक वर्टेक्स से शुरू होता है, एक साइड पे जाके खत्म होता है, ठीक है। एंगल बाइसेक्टर के लिए भी वही होगा, आप देखेंगे अभी, ओके। अब आपको हम एक चीज और दिखाते हैं कि अगर अल्टीट्यूड जिसके बारे में हमने पढ़ाया, अगर हमारा ट्रायंगल ही 90 राइट एंगल ट्रायंगल था, अगर हमारा ट्रायंगल ही राइट एंगल ट्रायंगल है तो सिंपल बात है एकदम कि हमारा जो राइट एंगल वाला जो वर्टेक्स है ना, वही हमारा Orthocentre हो जाएगा। तो इसको नोट कर लेंगे अच्छे से कि in a right triangle, right triangle the vertex at which the vertex, vertex at which right angle is formed is itself the orthocentre, ठीक है। क्योंकि इस वर्टेक्स से तुम यहाँ पे अगर परपेंडिकुलर ड्रॉप करोगे तो यहीं इसी पॉइंट पे आएगा, इस वर्टेक्स से ड्रॉप करोगे तो इसी पॉइंट पे आएगा, और ये वाला से तो तुम कहीं भी ड्रॉप करो तीनों का इंटरसेक्शन पॉइंट तो यही होगा, ठीक है। तो अब अगर हमारा थोड़ा सा ट्रायंगल को हम चेंज कर दें, थोड़ा सा हम ट्रायंगल को चेंज कर दें और ऑब्ट्यूज ट्रायंगल बना दें, ठीक है, ऑब्ट्यूज ट्रायंगल बना दें, तो क्या होगा कि यहां से तुमको परपेंडिकुलर ड्रॉप करना होगा, तुम यहां ड्रॉप करोगे, ठीक है, यानी कि ये कुछ हुआ, ओके। फिर अगर तुमको यहां से परपेंडिकुलर ड्रॉप करना होगा तो तुम ये करोगे, ठीक है। इनके मीटिंग के लिए आपको इधर कहीं जाना पड़ेगा, ठीक है। और फिर जब तुम यहाँ से ड्रॉप करोगे इस पे, तो तुम ये देखोगे कि इवेंचुअली इसको पीछे लाने पे यहाँ मिलता है, ठीक है। तो एक कॉमन पॉइंट पे मिलेगा तो ये तो गारंटी ही है, एक कॉमन पॉइंट पे तो इनको मिलना ही मिलना है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हम लोगों को बात क्या पता चली कि in an obtuse triangle, Obtuse triangle, the orthocentre, the orthocentre is outside the triangle, outside the triangle, वो ट्रायंगल के अंदर नहीं है। यानी अगर हमको कभी किसी कैट के क्वेश्चन में कह दे कि एक ट्रायंगल है जिसका वन ऑफ द वर्टिसेस जो है वो खुद उसका Orthocentre, तो हम तुरंत समझ जाएंगे कि वो राइट एंगल ट्रायंगल। एक ट्रायंगल है जिसका Orthocentre बाहर है तो तुरंत समझ जाएंगे कि वो ऑब्ट्यूज ट्रायंगल है। ठीक है, नाउ अब हम लोग का जो लास्ट बच गया है उस पे आते हैं, angle bisector, Incentre, in circle, in radius. ठीक है, एक मिनट। ठीक है, अब क्या है एंगल बाइसेक्टर के लिए क्या करते हैं, जैसे यहाँ पे, यहाँ पे पहले एक आर्क ड्रॉ किया जाता है, फिर इस पॉइंट से यहाँ एक आर्क और फिर इस पॉइंट से यहाँ एक आर्क काटी जाती है और फिर इसको मिलाया जाता है, तो हमारा एंगल बाइसेक्टर बनता है, यानी इधर और इधर एंगल बराबर होता है। ठीक है, तो ऐसे हमारा एंगल बाइसेक्टर बनता है, हमने बना लिया है। जस्ट अ मिनट, ओके, इसको हम यहाँ तक लेके जाएंगे। ओके, हम लेके गए, उसके बाद यहाँ से भी हम एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ करेंगे, समवॉट here, यहाँ कहीं आ रहा है ये। ओके, और फिर यहाँ से एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ करेंगे। वैसे तो चेक करने की जरूरत नहीं है, वो यहाँ से पास करेगा ही, बट स्टिल यहाँ कहीं आएगा। ठीक है, एक मिनट। ओके, तो ये जो हमारा मीटिंग पॉइंट हुआ इसको हम आई से डिनोट करते हैं। सरकम का मतलब क्या होता है, सराउंडिंग समथिंग, और इन का मतलब क्या होता है, इनसाइड। तो इससे आपको हिंट मिलेगी एक कि इन सर्कल जो है वो ट्रायंगल के अंदर होता है और वो साइड्स को टच करते हुए जाता है। जैसे सरकम सर्कल जो है वो वर्टिसेज को टच करता हुआ जाता है, इन सर्कल जो है वो साइड को टच करता हुआ जाता है, ऐसे। ठीक है, <coughs> ओके, तो यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है ये नहीं, जरूरी नहीं है, देखो ये यहां जा रहा है लेकिन हमारा यहां ऐसा हो सकता है। ठीक है, तो यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है वो ऑब्वियसली हमारा रेडियस ऑफ द सर्कल है, वो है इन रेडियस। तो ये हमारा ए बी सी, ये डी, ये ई और ये एफ, ठीक है, ये है हमारा F। Okay, now AD, B और CF क्या है हमारे एंगल बाइसेक्टर्स। ठीक है, उसके बाद DEF कोई सिग्निफिकेंट पॉइंट नहीं है। ठीक है, आई क्या है हमारा Incentre, the point of intersection of intersection of angle bisectors. ठीक है, और उसके बाद आता है हमारा आर, ये है हमारा इन रेडियस। ठीक है, और जो सर्कल बना है वो सर्कल के, ये ट्रायंगल के अंदर बनता है। सर्कम सर्कल ट्रायंगल को सराउंड करता हुआ बनता है और इन सेंट, इन सर्कल जो है वो ट्रायंगल के अंदर बनता है। सर्कम सर्कल वर्टिसेज को टच करता है, इन सर्कल जो है वो साइड्स को टच करता है। ये सारी बातें क्लियर हो गई, I hope हो गई होंगी। एक मिनट, हाँ, तो ये कनेक्शन, ये पॉइंट, सॉरी ये सर्कल और ये रेडियस, ठीक है, ये हमारा पॉइंट है incentre, incentre, in circle, in radius, circumcentre, circum circle, circum radius. ठीक है, किससे क्या होता है ये चीज अच्छे से याद रखना जरूरी है। ओके, अब हम लोग आ रहे हैं इसमें एरिया वाले पार्ट पे। एरिया वाले पार्ट पे आ रहे हैं। Area is equal to half, एक minute, half into base into height. अब बेस हमारा इतना ही होगा, हमारा हाइट चलो बाहर ड्रॉप करना पड़ रहा है हमको क्योंकि ये ऑब्ट्यूस है, तो हमको हाइट यहाँ बाहर ड्रॉप करना पड़ गया, बट स्टिल ये हमारी हाइट है, बेस यहीं तक होगा, बेस ये नहीं कि यहाँ तक होगा। ओके, अब हमने जो अभी अभी मीडियन के बारे में पढ़ा है, इस ट्रायंगल का मीडियन ये होगा अगर ये हमारा मिड पॉइंट है, ठीक है, इसको ई से ही डिनोट करते हैं। चलो, तो ऐसे में हम आपको एक बात बता दें कि ये जो ABE triangle बना उसके लिए भी परपेंडिकुलर तो यही होगा, मतलब हाइट, और बेस क्या हो जाएगा हाफ, तो half into base into half into height into half of base, मतलब ओरिजिनल ट्रायंगल का आधा एरिया नहीं हो गया ये, यानी कि एक मीडियन जो है किसी ट्रायंगल को आधे आधे एरिया में डिवाइड करती है, एक मीडियन जो है किसी ट्रायंगल को आधे आधे एरिया में डिवाइड करती है, यानी ट्रायंगल ABE और ट्रायंगल BEC congruent नहीं होंगे फिर भी उनका एरिया बराबर होगा। तो मीडियन जो है किसी ट्रायंगल को आधे आधे एरिया में डिवाइड करती है, और इससे मीडियन थिंकिंग का बहुत सवाल बनता है।
मीडियन थिंकिंग का सवाल बनता है बहुत, बताते हैं कैसे। ठीक है, यहां से मीडियन डाला, उसके बाद क्या हुआ कि इसके ऊपर फर्दर एक मीडियन डाल दिया। ठीक है, उसके बाद क्या हुआ कि यहां एक मीडियन डाल दिया। तो अब आपसे कहता है कि हमको shaded area to remaining area का रेशियो बताओ, shaded area to remaining area का रेशियो बताओ। तो हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं ये भी हम आपको बता देते हैं। हम लोग यहाँ पे एक मिनट, <coughs> सबसे पहले इधर हाफ एरिया हो गया और इधर हाफ बचा था बाकी का। उस हाफ में जब हमने ये मीडियन डाली तो उस हाफ का हाफ मतलब ये वन बाई फोर हो गया। ठीक है, उसके बाद बचे हुए में उस हाफ का हाफ यहाँ बचा तो ये वन बाई एट हो गया, तो ऑब्वियसली ये वाला भी वन बाई एट हो जाएगा। ठीक है, ओके, तो अब हमारा रिमेनिंग एरिया कितना है, one by two plus one by four plus one by eight, मतलब four by eight plus two by eight plus one by eight, यानी कि सेवन बाई एट। और ये वाला एरिया कितना है, one by eight shaded area. तो शेडेड टू रिमेनिंग का रेशियो क्या हो जाएगा, दिस इज टू दिस, मतलब वन इज टू सेवन। ठीक है, मीडियन थिंकिंग से हम लोग इसको जल्दी से बना सकते हैं, वरना अथाह समय लग जाएगा। ठीक है, तो किसी ट्रायंगल का एरिया होता है half into base into height. अगर हमको बेस और हाइट नहीं अवेलेबल है, ठीक है, अगर हमको बेस और हाइट नहीं अवेलेबल है, ट्रायंगल के तीनों साइड्स पता है हमको, ए बी और सी। ठीक है, इस चीज को हटाते हैं। अब मान लो कि हमको ये पता है कि ये है हमारा ए, ये बी दिया हुआ है और ये सी है। तो इन सच ए सिनेरियो हम लोग इस लिमिटेड इंफॉर्मेशन से एरिया कैसे निकालेंगे, लेट अस सी। तो सबसे पहले हम लोग एस निकालते हैं। एस क्या है, सेमी पेरीमीटर। सेमी पेरीमीटर नाम ही सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, फिर भी बता देते हैं। सेमी पेरीमीटर ये होता है पेरीमीटर का हाफ, मतलब पेरीमीटर क्या हो जाता है, A plus B plus C, उसका हाफ। ठीक है, semi perimeter. Okay, Heron's formula भी कहते हैं, कई जगह हेरोन्स फॉर्मूला भी कहते हैं।
ठीक है, ओके। तो सेमी पेरीमीटर हो जाता है A plus B plus C by two. आपको तीनों साइड का लेंथ पता है तो आप निकाल पाएंगे इसको। मान लो एक ट्रायंगल है जिसके तीन साइड्स हैं थ्री फोर फाइव, तो इसका सेमी पेरीमीटर कितना हो गया three plus four plus five by two यानी कि सिक्स, ठीक है। तो A is equal to three, एक एग्जाम्पल हम लोग ले रहे हैं, A is equal to three, B is equal to four, C is equal to five, S हमारा आ गया सिक्स। कैसे आया? थ्री प्लस फोर प्लस फाइव, ये ट्वेल्व हो गया बाई टू तो सिक्स हो गया। तो अब हेरोन्स फॉर्मूला क्या कहता है कि area is equal to, Heron's formula बता देते हैं तुमको, ये है बेसिकली तुम्हारा area is equal to S into S minus A, S minus B, S minus C, ऊपर स्क्वायर रूट लगा हुआ है। हम लोग आराम से, जब तक हम लोग इसमें कैलकुलेशन में ठीक नहीं हो जाते हैं तब तक पूरा लिख के ही इसको करेंगे, ठीक है। ये कितना आ गया तुम्हारा, देखो six into six minus three कितना हुआ थ्री, सिक्स माइनस फोर कितना हुआ टू, सिक्स माइनस फाइव कितना हुआ वन, रूट थर्टी सिक्स आ रहा है, ये हो गया सिक्स। आपको ये बात कैसे अभी पता चलेगी कि थ्री फोर फाइव जो होता है वो पाइथागोरियन ट्रिपलेट होता है। थोड़ी देर में हम लोग पाइथागोरस थ्योरम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। I still hope कि आपको याद तो होगा पाइथागोरस थ्योरम जैसा कुछ। तो थ्री फोर फाइव पाइथागोरियन ट्रिपलेट होता है तो राइट एंगल ट्रायंगल ही बनेगा। तो इसमें इन दोनों में से किसी एक को परपेंडिकुलर, किसी एक को बेस आराम से अज्यूम कर सकते हैं हम लोग। तो हाफ इंटू थ्री इंटू फोर वाला फॉर्मूला लग जाएगा, half into base into height. तो वैसे भी तुम्हारा यहाँ पे सिक्स ही आ रहा है, six square units, square units, क्योंकि area square metre square centimetre ऐसे होता है, एरिया का यूनिट ये होता है। यूनिट हमको पता नहीं है इसलिए यूनिट को यूनिट ही लिख दिया, ठीक है। तो दोनों में से किसी तरीके से भी निकाला हमने, एरिया वही आया, ठीक है। अभी हमने आपको कुछ देर पहले एक बात और बताई थी कि, कुछ देर पहले नहीं, पिछले वीडियो में आपको एक बात बताई थी कि किसी ट्रायंगल के दो साइड्स का सम जो है वो तीसरे साइड से बड़ा होना चाहिए, बराबर भी नहीं बड़ा होना चाहिए। अगर बराबर हो जाए तो जैसे वन टू थ्री अगर हम लें तो वन प्लस टू जो है वो थ्री के बराबर हो जाता है। वैसे सिचुएशन में देखो हेरोन्स फॉर्मूला क्या करता है, A is equal to one, B is equal to two, C is equal to three, ठीक है।
S is equal to one plus two plus three by two, six by two यानी कि थ्री। फॉर्मूला लगाएंगे एरिया का, तो S into S minus A, S minus B, S minus C, बाकी सब कुछ भी आ रहा हो, ये जीरो आ गया मल्टीप्लाई होके सबको जीरो कर देगा, जीरो का रूट जीरो, तो जीरो एरिया का बनेगा। मैंने बताया था ट्रायंगल नहीं बनेगा। अगर हमने वन टू फोर ऐसा कुछ ले लिया तो इसमें क्या है, वन और टू मिलके फोर से कम ही रह जा रहे हैं। तो देखते हैं क्या होता है। हमारा एस कितना आ रहा है, एस आ रहा है हमारा one plus two plus four by two यानी कि थ्री पॉइंट फाइव। थोड़ा सा कन्वीनियंट बनाने के लिए इसको चलो फाइव ले लेते हैं, कैलकुलेशन ठीक रहेगा। तो ये हो गया तुम्हारा एट बाई टू यानी कि फोर। एरिया कितना होगा, four, four minus one, four minus two, four minus five. Four minus five negative आएगा, ये पूरा नेगेटिव हो जाएगा। नेगेटिव का रूट नहीं होता है, इमेजिनरी होता है, यानी हम समझ जाएंगे दिस ट्रायंगल इज इम्पॉसिबल। यानी कि ट्रायंगल हेरोन्स फॉर्मूला यहाँ पे यूज, अ, में बहुत आता है इस चीज में कि triangle with these side lengths is not possible. ठीक है, तो अब हमने एरिया का एक फॉर्मूला हमने देखा half into base into height, दूसरा है root over S, S minus A, S minus B, S minus C, जहां एस क्या है सेमी पेरीमीटर, पेरीमीटर का आधा है A plus B plus C by two. ठीक है, area is equal to R into S where R is in radius. S क्या है सेमी पेरीमीटर, आर क्या है इन रेडियस। एरिया फिर क्या है half into product of two sides sine of the included angle. तो चलो नेक्स्ट वीडियो में हम ये जो नेसेसरी है एकदम साइन, कॉस और टेन कुछ एंगल्स की वैल्यूज निकालने के तरीके याद करने के लिए टेबल इतना आपको प्रोवाइड कर देंगे एक बार के लिए। ठीक है, half into product of two sides sine of the included angle. तो इस चीज को अभी हम लोग नहीं देख पा रहे हैं, हमने पिछले वीडियो से अभी तक काफी कुछ रख लिया है, जो कि हम लोग ट्रिगोनोमेट्री के भरोसे चल रहे हैं, तो हम लोग उसको ज्यादा लेट नहीं करेंगे। अगले ही वीडियो में सबसे पहले आपको वही पढ़ाया जाएगा, एलिमेंट्स ऑफ ट्रिगोनोमेट्री। ठीक है, यहाँ पे है आपका ABC, A into B into C by four R, और कैपिटल आर तो सर्कम रेडियस होती ही है। ठीक है, और आगे आ जा रहा है कॉन्ग्रुएंसी, यानी यहां तक हमने जो भी पढ़ा उसमें हम लोग ट्रिगोनोमेट्री और ट्रिगोनोमेट्री से रिलेटेड ये चीजें, तो मैं बहुत बेसिक बताऊंगा अगले वीडियो में ट्रिगोनोमेट्री, ये याद रहे। ठीक है, साइन ऑफ इंक्लूडेड एंगल, तो हम लोग को एक ये पढ़ना है वन, उसके बाद हम लोगों को साइन रूल और कोसाइन रूल पढ़ना है, ठीक है, साइन रूल और कोसाइन रूल पढ़ना है। और उसके अलावा प्रॉपर्टीज में किसी भी पॉलीगॉन का एरिया, रेगुलर पॉलीगॉन का एरिया, ठीक है, मैं आपको ये बात बता दूं कि ये तीनों जो चीजें हैं ये इन्होंने ऐसे ही लिख दी हैं। ये थ्री फोर फाइव, फाइव जो मैंने पिछले वीडियो में बताया था, फिर से याद दिला दूं, ओनली फॉर रेगुलर पॉलीगॉन, ठीक है, only for regular polygon, okay. और यहाँ पे अभी हमने ये पहले का टॉपिक है, पॉलीगॉन है, पॉलीगॉन के बाद हमने ट्रायंगल पढ़ा है। याद रहे ट्रायंगल में एस साफ साफ लिखा हुआ था सेमी पेरीमीटर, ये उससे पहले पढ़ा, और यहाँ पे लेंथ ऑफ साइड है इसलिए कंफ्यूज नहीं करेंगे। रेगुलर पॉलीगॉन है तो कौन सी साइड का तो टेंशन है नहीं, क्योंकि सारी साइड ही बराबर होगी, ठीक है। तो पॉइंट नंबर थ्री फोर फाइव जो पॉलीगॉन का है ओनली फॉर रेगुलर पॉलीगॉन है। यहाँ पे एक कॉट वाली चीज आ रही है, उसके बाद यहाँ पे जो है साइन रूल और कोसाइन रूल आ रहा है, और उसके बाद जो है यहाँ पे एरिया के लिए ये फॉर्मूला आ रहा है। इन चार चीजों को पढ़ने के लिए हमको पहले ट्रिगोनोमेट्री की जरूरत है, तो पहले हम लोग उसको पढ़ेंगे अगले वीडियो में, और उसके बाद इन चारों फॉर्मूले को भी उसी वीडियो में पढ़ेंगे। और हम लोग कॉन्ग्रुएंसी पे जाने से पहले कुछ क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। तो थैंक यू।